तो हम आज देखने वाले कि हाव वी यू कन कॉन्फिगर फायर बोल्ड वाच विद आइफोन डिवाइस तो आप देख सकते हो मेरे पास आज आइफोन का आइफोन 12 प्रो है जिसके साथ हम कॉन्फिगर करने वाले हैं तो इस सिमिलर टू आइफोन डिवाइस कि उसका पहले इसे स्वीच अन कर लेते हैं ये वाच को एप स्टोर में इनका एक ओफिशेल इफलिकेशन है दी एफट करकेws तो यह एप्लिकेशन हम डाउनलोड कर लेते हैं तो यहां पर वाच ओन हो चुकी है इसके अंदर अभी तिन बच के 48 मिनिट हो चुक है थोड़ी देर हम रुपते हैं इसे डाउनलोड होने देते हैं तो till then we can see कि अगर आपको faces change करने यह watch में तो यहां पर आपको यह सिरिप जो notch दिया हुआ है इसको एक tilt करना है तो यह different type of faces जो available है वो हमें दिख जाएगे और menus के लिए swipe करना है from bottom to top okay तो यह आपके काफी सारे different types of menus available होते हैं okay so यह तो basic thing हो गए now let's see कि हम connect कैसे कर सकते हैं watch को तो यह watch यह official application है इसे हम open कर लेते हैं open करने से ही आपको कुछ pre-populate permissions पूछेगे तो यह permissions में हमें first आता है Bluetooth permission okay तो यह जो watch होती ही यह Bluetooth से connect होती है हमारे device को after that the next notification comes is like आपको notifications allow करने हैं कि यह application को तो इसे भी मैं allow कर देता हूँ so now the next thing is like the basic information से पूछता है तो first like a gender उसके बाद में आपकी height पूछता है what is your weight तो यह कुछ अपका weight पूछ लेता है तो यह weight डाल लेते है बर्तियर डाल लेते हैं और फिर यह सारी चीज़े होने के बाद हम इसे on अभी हमें first thing करने हो first यहाँ पर आपको आ जाता है कि add smart watch to give more health information ओके तो यहाँ पर हमें अभी यह configure करनी है यह watch ओके तो यह application हमारा इंस्टॉल हो चुका है हमारे पास यह firebolt की watch है और अभी इसे add करने के लिए हम click करते है add a device ओके तो यहाँ पर कुछ locations के लिए permission पूछता है तो अभी फिलाल के लिए मैं इसे permission देता हूँ कि allow while using the application तो यह now the next thing you need to do is like go to the settings यहाँ पर हमें Bluetooth on कर लेना है Bluetooth on करने के बाद आपको यहाँ पर दीखेगा BSW05 तो इसको हम connect करते हैं यह basically हमें watch access करने के लिए हम इसे connect करते हैं यह Bluetooth device को तो यह हो चुका है हमारा connect इसके बाद में यहाँ पर अभी हम application में move होते हैं okay next step is to go to the application यह नहीं add a device यहाँ पर device आ चुका है अपना BSW इसको select कर दिया अभी मैं devices में जाता हूँ तो आपको यहाँ पर दिख जाएगा कि BSW यह device हमारा हो चुका है now it's asking कि pair करना है we'll click on pair button तो यह पेर हो चुका है पेर होते से आप देख सकते हो कि इसमें different information आती है तो यह watch का जो नेम आ रहा है वो है BSW 005 इसका battery percentage है 51% तो अभी हम देखते हैं कि इसका face watch हम कैसे change कर सकते हो कि तो यहाँ पर है different type of faces available है तो यहाँ में से इसमें से आप कोई भी एक select कर सकते हो तो अभी अगर मुझे कुछ install करना है suppose I like this face watch ओके और यह मुझे अभी install करना है तो how I can do it is just click on this and download immediately तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि transferring start हो चुका है यह first download होगा और उसके बाद में यह transfer हो जाएगा हमारे watch के अंदर तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर अभी transferring start हो चुका है 10% 12% तो जैसे ही यह complete हो जाएगा यह watch face आपको watch के अंदर दिखना start होगा तो इसमें basically first thing क्या होती है कि हम एक ही at a time एक ही face watch रख सकते हैं डाउनलोड करके रख सकते हैं तो यहाँ पर अभी अब देख लो कि configure हो गया एप में भी update हो चुका है कि यह यह face watch हमने add कर दिया है अभी यह तो हो गया first configuration अभी हम देखेंगे कि how the calling feature works calling feature work करने के लिए हमें फिर सेटिंग में जाना होगा यह watch में allow go to settings यहाँ पर आप देख सकते हो कि basically first thing configured that is BSW005 यह तो connect हो चुका है इसके बाद same device का name आएगा आपको underscore audio करके तो हमें वो भी इसके साथ configure करवाना है तो जैसे वो configure होगा तो you can make a calling functionality work यहाँ पर जाऊंगा और यहाँ से अगर call करूंगा तो यह पूछेगा मुझे कि you need to turn on okay try to pair again okay see अभी आप देखोगे कि यहाँ पर आ चुका है BSW005 audio okay तो इसे मैं अभी connect कर लेता हूं okay अभी यह दो Bluetooth अभी हमारे connected है for this watch तो first जो connected है that is basically just कि हमें कुछ features use करने के लिए watch के कुछ features use करने के लिए okay और audio इसके लिए कि हम कुछ audio call या कुछ functionality use कर सके इसके अदर तो अभी मैं क्या करता हूं I will call on my device to test the calling functionality okay अभी मैं कॉल कर रहा हूं see now I am calling और यह अब देख सकते हो कि call आ चुका है मेरे smart watch पे तो अगर अभी मैं इसको accept करता हो okay call is accepted और आप देखोगे कि watch में से एक कुछ आवाज आ रही work okay तो यह कैसे चलता है यह basically calling feature okay तो voice भी काफी अच्छे आती है I like disconnect this one okay calling तो यह तो हो गई calling feature इसके अंदर काफी different options है जैसे कि recent call dial pad okay यह सारी चीज़े इसमें available है oh this was just a basic demo to show how iPhone device can be connected to the firebolt so continue watching our channel to get the updated tech videos so thank you and do subscribe to our channel thank you